हेलो गाइस, जय जिनेन्द्र। आज हम बनाने वाले हैं ठंड के लड्डू, जिसमें मेरी हेल्प करने वाली है मेरी मम्मा। आज मैं और मम्मी मिलकर बनाने वाले हैं ड्राई फ्रूट्स के लड्डू। इसके लिए आधा किलो उड़द का मोगर लेंगे और आधा किलो मूंग का मोगर लेंगे। आप चाहे तो पूरा उड़द का मोगर भी ले सकते हैं। अब दोनों दाल को मिक्स करके इसे मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। इसे हमें ना ज़्यादा बारीक रखना है ना ज़्यादा मोटा, इसे हमें दरदरा पीसना है। मैंने इसमें एक किलो आटा लिया है तो इसमें एक किलो घी का यूज़ करेंगे। अब आटे को एक बड़े से तपेले में लेके इसमें घी डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। अब इसमें गर्म पानी डालेंगे और आटे को गूँथ लेंगे। इसे बिल्कुल सॉफ्ट सा गूँथना है और दो घंटे के लिए रेस्ट होने के लिए रख देंगे। जब तक आटा रेस्ट कर रहा है, अब ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट कर लेते हैं। मैंने इनकी प्रिपरेशन एक दिन पहले ही कर ली थी। बादाम को कट करके रख लिया था। आप चाहे तो बादाम को मिक्सर में थोड़ा हल्का सा ग्राइंड कर सकते हैं, मगर मुझे लंबी लंबी बादाम चाहिए थी, इसलिए मैंने उसे लंबी लंबी चिप्स में काटा है। अब इसमें घी डालेंगे और बादाम को रोस्ट कर लेंगे। इसको रोस्ट करने में आपको थोड़े पेशेंस की ज़रूरत है, क्योंकि इसको रोस्ट करने में कम से कम आधी घंटे का समय लगता है। जब बादाम रोस्ट हो जाए, अब हम इसमें खारिक डालेंगे। मैंने खारिक को मिक्सर में ग्राइंड कर लिया था, इसलिए वो बारीक हो गई है। अब इसे भी रोस्ट होने में कम से कम 15 से 20 मिनट का समय लगेगा। अब इसके बाद गीले नारियल को रोस्ट करेंगे। मैंने गीले नारियल के छिलके निकाल लिए हैं और इसे कीस लिया है। इस बात का ध्यान रखना है कि हमें ये सब सिम पर ही पकाना है, तेज नहीं करना है। जब नारियल थोड़ा सा सिक जाए, इसमें Khuskhus डालेंगे और इन दोनों को साथ में सेक लेंगे। देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है और ये अच्छे से सीख गया है। इसे सीखने में भी कम से कम पंद्रह मिनट का समय लगा है। इसे भी अब हम निकाल लेंगे। इसमें जो भी घी डल रहा है वो एक किलो घी के प्रपोर्शन में से ही है। अलग से घी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वन इस टू वन का ही प्रपोर्शन चल रहा है। अब gond तलने के बाद मखाना डालेंगे और इसे भी रोस्ट कर लेंगे। जब मखाना भी अच्छा क्रिस्पी हो जाए, इसे निकाल लेंगे। अब ये सारे ड्राई फ्रूट्स को मिक्स कर लेंगे और एक एक पतीले में डालकर सभी को रख लेंगे। वैसे आप चाहे तो इसे थोड़ा सा निकाल कर अलग भी रख सकते हैं और ऐसे ही खा सकते हैं, क्योंकि इसे हमारे यहाँ ठेचा बोला जाता है, जो खाने में बहुत टेस्टी होता है और इसमें चीनी की भी ज़रूरत नहीं होती है कि खारिक की अपनी मिठास होती है। दो घंटे भी हो गए हैं और आटा भी रेस्ट हो गया है। अब जितना भी बचा हुआ घी है वो कढ़ाई में डालेंगे। इसमें हमने रेस्ट करने के लिए जो आटा रखा था वो डालेंगे और इसे सेकेंगे। स्टार्टिंग में इसे सेकने में थोड़ी सी दिक्कत आएगी, थोड़ा सा हार्ड लगेगा, बट धीरे धीरे इसका घी छूटते जाएगा और ये सॉफ्ट होते जाएगा। इसे सिम पर ही सेकना है, तेज आंच में नहीं सेकना है, वरना ये कच्चा लगेगा। देखिए इसका कलर चेंज होते जा रहा है। इसे सेकने में कम से कम दो घंटे का समय लगा है।
और इसका घी भी बाहर आ गया है। जब ये अच्छे से सीख जाए, इसके बाद हम चाशनी की प्रिपरेशन कर लेंगे। इसके लिए एक किलो चीनी लेंगे और इसे एक बार पानी से धो लेंगे, जिससे चीनी की जो भी गंदगी हो वो निकल जाए। अब इसमें पानी डालकर इसे पकने के लिए रख देंगे। चीनी में आप थोड़ा सा दूध डालेंगे तो इसके बाद चीनी की जो भी गंदगी है, मेल है, वो वो सब ऊपर आ जाएगी। फिर इसे स्पून की हेल्प से निकाल लेंगे। देखिए, इससे चीनी एकदम क्लीन हो गई है। अब इसकी डेढ़ तार की चाशनी बना लेंगे। लड्डू में चाशनी का बहुत ध्यान रखना होता है। चाशनी ना ज़्यादा गाढ़ी होना चाहिए, ना ज़्यादा पतली होना चाहिए। डेढ़ तार की चाशनी रेडी हो गई है। अब इसे गैस से बाहर निकाल लेंगे। इसमें सिका हुआ आटा डालेंगे और सारे ड्राई फ्रूट मिक्स करेंगे। इन सबको मिक्स करने के बाद इसे एक रात के लिए रख देंगे, जिससे लड्डू में सारी चाशनी ऑब्जर्व हो जाए और ड्राई फ्रूट्स भी सॉफ्ट हो जाए और उसमें भी चाशनी मिक्स हो जाए। अब नेक्स्ट मॉर्निंग मैंने इनके लड्डू बना लिए हैं। हमारे ड्राई फ्रूट्स के लड्डू रेडी है। अब आपको जब भी इसे खाना हो, इसे आप कढ़ाई में गरम करके खा सकते हैं और लड्डू को फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। गरम लड्डू खाने का अलग ही मज़ा है। मैंने बचपन से हमेशा गरम लड्डू ही खाया है और मेरे घर में हमेशा इस तरह से ही लड्डू बनते हैं।
ये रेसिपी आपको कैसे लगी इसके लिए मुझे कमेंट करें और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें।